चेहरे पर खौफ...आंखों में उदासी...अपनी बेटी खोने का गम, कभी खत्म नहीं होने वाला गम। ये तस्वीरें सपा की पोल खोल रही है। सपा और अखिलेश यादव की मानसिकता की पोल खोल रही हैं। AkhileshYadav पीडीए की बात करते हैं, लेकिन उनकी बातें कितनी खोखली है, उन्हें इन तस्वीरों में देखा और समझा जा सकता है। बोरे में बंद युवती का शव सपा गुंडों की गुंडई को चीख-चीख कर बयां कर रही है। एक पिता के आंसू अखिलेश यादव के गुंडों की बर्बरता को बयां कर रहे हैं। यूपी के Manpuri के Karhal इलाके में एक दलित युवती की हत्या कर दी गई। हत्या का आरोप सपा नेता PrashantYadav और उसके साथियों पर लगा। मृतका के पिता का आरोप है कि उपचुनाव में सपा को वोट देने से मना करने पर उनकी बेटी की हत्या कर दी गई। पीड़ित पिता का कहना है कि सपा नेता PrashantYadav ने जब हमसे साइकिल को वोट देने को कहा तो हमने मना कर दिया और खुद को BJP समर्थक बताया। पीड़ित पक्ष का कहना है कि ये सुनते ही सपा नेता PrashantYadav गुस्से से पागल हो गए और परिणाम भुगतने की चेतावनी भी दी। तो वहीं शिकायत मिलने पर पुलिस ने तुरंत एक्शन लिया और आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। मामला सामने आने के बाद BJP मामले में सपा के खिलाफ आक्रामक हो गई। इस मुद्दे पर सपा पर निशाना साधते हुए BJP ने कहा कि दलित बेटी की हत्या इसलिए कर दी गई कि उसने सपा को वोट देने से मना कर दिया था। Karhal में जिस तरह दलित बेटी की हत्या इसलिए कर दी गई कि उसने सपा को वोट देने से मना कर दिया था, इस वारदात के बाद अखिलेश यादव को अपने गिरेबान में झांकना चाहिए। साथ ही राज्य की जनता को सोचना चाहिए कि क्या अखिलेश यादव गुंडों पर लगाम लगाने में सक्षम है? क्या अखिलेश की पार्टी के लोग अभी भी पुरानी सोच में ही जी रहे हैं?